कोरोना संकट काल में दिन राथ कोरोना वारियर्स की भूमी का निभा कर बीमार मरीजों के लिए संजीनी बूटी का काम करने वाले 102 एंबुलेंस कर्मी शोशन से परिशान होकर हरतार पर चले गए एंबुलेंस कर्मी ने अस्पताल के अंदर एंबुलेंस खड़ी कर चपका जाम कर दिया नाराज एंबुलेंस कर्मी का आरोफ है की करोना संकट में अपनी जान जोखी में डाल कर सेवा करने के बदले में उनको तनक्वा का पूरा पैसा नहीं मिल पा रहा दो या तीन हजार रुपे मिल रहे हैं इतने कम पैसम में वे कैसे गुजर बसर कर सकेंगे उन्होंने एंबुलेंस कर्मी का ठेका लेने वाली नीजी कमपनी जीवी के एम आर आई पर आरोफ लगाते हुए कहा कि वे 102 एंबुलेंस कर्मी का शोशन कर रही है कमपनी ने बड़ा गोटाला किया है 102 एंबुलेंस कर्मी के हरताल पर जाने के बाद मरीजों को अस्पताल तक जाने की समस्या खड़ होने वाली है मैं यह कहना चाहता हूँ हमारा नौ मैने से बेतन कट रहा है हम लोगों को सहली दी जा रही है दो हजार तीन अजार तरसी महमारी में हम लोग 24 गंटा डुटी करते हैं तब ही हमारी कोई संने वाला नहीं है प्रदेश कमेटी हमारी जो लखनवू में बैठी है अंसन पर बैठी है भू करताल पर बैठी है उसका नेड़य मिला है तो हम लोगों ने बंजीरो टू की सेवा बंद कर दी है कब तक चलेगी यह था इए कोई जब तक हमारे लोगों को समझाओता नहीं होगा तब तक नहीं चल पाएगी है बंजीरो टू की गाड़ियां खड़ी किसकी लापरवाई लग रही है यह लापरवाई है हम लोगों का सोसड किया जा रहा है वो लोग घुटाला कर रहे हैं कितने तंखाल मिलती हैं हम लोगों को कितने तंखा मिलती है कितने गंठा अब लोग करते हैं क्योंगे रोड में के सुनने वाला यह किसलिए आप लोग धर्ना प्रदसन करें जो जीवी के हमारे कंपनी है यह हिदराबाद की कंपनी है यह नौ मेने से हम लोगों का लगातार सेलरी के वेसिस पे सोसड़ कर रही है और हमारी छे साल की ग्रेजटी यह का पैसा यह खाद गई है अभान प्रदसन करें जो को अधिका कोई आदेश नहीं आता है किया मांग क्या है कि मांग हमारी है जो हमारा चैसल का प्याप का पैसा था है यह जी बी के यह आमारे कंपनी पैसा हमारे लोगों का रोख दिया है और इसाई पीफ का पैसा बिरोख लगता है सेलरी एंटी की सेलरी गेरा हजार आट सो रोपे इस टाइम पे है उसमें शहहजार साथ पांसजार तीन हजार रोपे आ रहे हैं अब लोग कितने कह रिए कर रहे है और एक हमारे सरकार रहे हैं कर रहे हैं अंब यह रहा है करें या इसका टेंडर निर्फ किया जाए और हमारी तो मांगें यह सरकार से कि ठेका प्रथा को खतम करें नाचम में बिला किया जाए हम लोगों का